सोशल मीडिया के इस दौर में कब क्या वाइरल हो जाए इस बात का अंदाजा कोई नहीं लगा सकता पिछले ही दिनों की ये बात है जब बिहार के मुख्य मंदरी नितीश कुमार ने लॉक्डाउन को ले करके ट्वीट के जरिये बिहार वासियों को ये जानकारी दी थी उन्होंने कहा था कि लॉक्डाउन को बढ़ाया जाता है अब इस पर एक यूबग ने एक अजीबो गरीब मांग सीम नितीश से कर दी उसने कहा कि मेरी गल्फरिंट की अगर आप शादी रुकवा सकते हैं तो मैं जीवन भर आपका आभारी रहूँगा जिसके बाद फिर क्या था पंकच कुमार गुपता इंटरनेट पर काफी तेजी से वारल हुआ उसके ट्वीट को काफी लोगों ने री ट्वीट किया शायद इससे ही प्रेरित होकर भोजपूरी पावर स्टार पवन सिंग ने एक गाना रिलीस कर दिया है जिसका नाम है मजनुआ पिटाता महत चंद गंटों में इसने पांच लाग के करी व्यूज ला चुके हैं और ये गाना जो है अब काफी तेजी से इंटरनेट पर वारल होड़ा है पवन सिंग का ये गाना भोजपूरी के लोग परिये यूट्यूब चानल यसी फिल्म से जारी हुआ है जहां लोग इस गाने को खूब पसंद कर रहे हैं पवन सिंग का ये भोजपूरी गाना काफी तेजी से इंटरनेट पर वाइडल हो रहा है ये गाना एक प्रेमी की है जिसकी प्रेमीका की शादी हो रही होती है और वो उसके लिए तरपते रहता है फिर हिम्बत चुटा कर शादी वाले दिन उससे मिलने आता है जहां प्रेमीका के परीजन उसको पीटते हैं इसी को लेकर ये गाना बनाया गया है जिसमें प्रेमी यानी मजनुआ पिटाता है गाने की मेकिंग बेहत खुबसूरत है और लिरिक्स दिल छू लेने वाले हैं तभी ये गाना इंटरनेट पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है आपको हम बताएं कि अभी तक कुछी घंटे में लगबग 5 लाग के करीब इस गाने को व्यूज मिल चुके है और इसके व्यूज जो है काफी तेजी से बढ़ रहे है गाना मजनुआ पिटाता का कॉंसेप्ट है पवन सिंग के इस गाने को उनके माता पिता का आशिरवाद मिला है पवन सिंग ने कहा कि ये गाना उन ट्वीट में लिखा था कि बिहार में लॉक्डाउन को बढ़ाया जाएगा। ट्वीट पर एक लड़के ने गल्फरेंड की शादी रुकवाने का अनुरोध किया। पावर स्टार पावन सिंग ने एक गाना बना दिया है जिसका नाम है मजनुआ पिटाता। फिलाल के लेतना ही आप बनेड़ है फर्स्ट बिहार जाड़कन के साथ। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले। धन्यवाद।